एलो फ्रेंड्स आजम बात करने वाले रितिक रोषन के अपकमिंग फिल्म फाइटर की सुटिंग के बारे में तो फ्रेंड्स ये फिल्म की सुटिंग अगले माईने याने की नोएंबर माईने में शुरू हो सकती है क्यू कि फ्रेंट्स रितिक रोशन इस फाइटर फिल्मा में स्टन्ड करते हुए फाइटर जेट को उड़ाते हुए दिखाई देंगे इसलिए रितिक रोशन इस फिल्मा के लिए बोडी को फिट करने में बेस्त है और बोडी को फिट करने के लिए रितिक रोषन ने बारा वीक लिये है और अक्टूबर के लास्ट तक रितिक रोषन का बोडी बनाने का काम पूरा हो जाएगा तब इस फिल्म की अगले महिने में स्टूटिंग स्टार्ट हो सकती है फ्रेंड्स और इस फाइटर फिल्म में रितिक रोषन के साथ दिपिक पादुकोन और अनिल कपूर भी नजर आने वाले है इस फिल्म में फ्रेंड्स दिपिका पादुकोन भी जबर दस्ते एक्शन स्टन करते हुए नजर आने वाली है इसलिए फ्रेंड्स दिपिका भी मासल आर्ट भी शीक रही है और साथ ही फ्रेंड्स अनिल कपूर का भी इस फिल्म में एक्षन सीन होने वाला है तो फ्रेंड्स ये फाइटर फिल्म एक्षन से भरपूर होने वाली है और बात करें इस फाइटर फिल्म की डियरेक्टर की तो इस फिल्म को सिद्दार्त आनंद डियरेक्ट करन वाले है और फ्रेंड्स रितिक रोशन इस फिल्म में जबरदस्त बोडी में दिखाई देने वाले है और बात करें इस फाइटर फिल्म के रिलीज देट को लेकर तो ये फिल्म हमें अगले साल यानि की 2023 में देखने को मिल सकती है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आप ये रितिक रोशन की अपकमिंग फिल्म फाइटर के लिए कितने एकसाइड है कमेंट में जरूर बताए और साथ में वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चाइनल को सस्क्राइब कर देना है फ्रेंड्स तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में